एक डिवाइस से अगर आप कॉपी करते हो यहाँ पर और अगर आप दूसरी डिवाइस में यहाँ पर पेस्ट करना चाहते हो तो आप इजीली यहाँ पर देखिए पेस्ट कर सकते हो। आपको कोई भी यहाँ पर थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई आपको यहाँ पर ऐप्स डाउनलोड करने की ज़रूरत है। अगर ये ट्रिक्स आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले आपको ये चीज़ कंफर्म करनी है कि आपके जितने भी डिवाइस है उन डिवाइस में आपका जो Apple आईडी है, Apple आईडी सेम होना चाहिए। यहाँ पर आप देख रहे हो मेरा Apple आईडी है यहाँ पर दोनों मोबाइलों में सेम है। बस आपको और कुछ नहीं करना है, दोनों मोबाइलों की Apple आईडी सेम होनी चाहिए। इसके बाद में अगर आप किसी भी डिवाइस से कुछ भी कॉपी करते हैं, जैसे मैं यहाँ से ये यूआरएल कॉपी कर रहा हूँ, ओके, मैंने यहाँ से देखिए ये यूआरएल कॉपी किया एंड यहाँ पर आपको मैं नोट्स में जाता हूँ। नोट्स में जाकर, नोट्स हो चाहे कहीं भी हो, आप कोई भी वेबसाइट या ब्राउज़र दोनों में इसको ओपन कर सकते हैं। नोट्स में जाकर मैं यहाँ से इसको पेस्ट करता हूँ। आप देखिए ये यूआरएल पेस्ट हो चुका है। एंड इसी तरह से आप अगर इसको कहीं भी मैसेज मैसेजेस वगैरह कॉपी करते हैं, आप ये वाला जैसे आपके पास में कोई भी टेक्स्ट मैसेज आया हुआ, आपको ये टेक्स्ट मैसेज कॉपी करना है, ओके, यहाँ से कॉपी करना है एंड आपको दूसरे किसी भी डिवाइस में इसको पेस्ट करना है तो आप इजीली इसको यहाँ से पेस्ट भी कर सकते हैं। ये देखिए आप जो भी कॉपी आपने किया है वो पूरा का पूरा यहाँ पर पेस्ट हो चुका है। आप यहाँ से ब्राउज़र से कॉपी कर सकते हैं, नोट्स से कॉपी कर सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज कॉपी कर सकते हैं, जो चाहे मन वो कॉपी कर सकते हैं। एंड आप किसी भी Apple device में जिसमें आपकी सेम Apple आईडी हो वहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हैं इसको। तो वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले आप तक आ सके।